हाई फ्रेंड्स वेलकम टू माई यूटूब चैनल आज की वीडियो में मैं आपसे शेर करूँगी शुक्र परदोश वरति की कथा अगर आप मेरे चैनल में नए आया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलेगा बेल आइकन को प्रेस कीजेगा ताकि आने वाली म वीडियो सुरू करते हैं शुक्र परदोश वरति की कथा एक नगर में तीन मित्र रहते थे राजकुमार, ब्रह्मान कुमार तथा तीसरा धनिक पुत्र राजकुमार और ब्रह्मान कुमार विवाहित थे धनिक पुत्र का भी विवा हो गया था लेकिन गौना शेस था एक इस इन तीनों मित्र इस्तिरियों की चर्चा कर रहे थे। ब्रह्मन कुमार ने इस्तिरियों की परसंसा करते हुए कहा नारी ही इन घर भूतों का डेरा होता है। नहीं माना जाता लेकिन धनिक पुत्र ने एक नहीं सुनी और ससुराल पहुच गया। ससुराल में भी उसे मनाने की कोशिश की गई लेकिन वो जिद पर अड़ रहा अड़ा रहा। कर्णिया के माता पिता को उनकी विदाई करनी पड़ी। विदाई के बाद पती पतनी शहर से निकले ही थे कि बेल गाड़ी का पया निकल गया और बैल की टांग तूट गई दोनों को चोट लगी लेकिन फिर भी वो चलते रहे कुछ दूर जाने के बाद उनका डाको से सामना हुआ डाको उनका धन लूट कर ले गए दोनों लूटे पिटे जब घर पहुँचे तो वहां धनिक पुत्र का साप ने डस लिया उसके पिता ने वैद को बुलाया तो वैद ने बताया कि वो तीन दिन में मर जाएगा जब ब्रह्मन कुमार को या खबर मिली तो वो धनिक पुत्र के घर पहुँचा और उसके माता पिता को शुक्र परदोश वरत करने की शला दी और कहा कि इसे पत्नी सहित वापा ससुराल भेज दे धनिक ने ब्रह्मन कुमार की बात मानी और ससुराल पहुच गया जहां उसकी हालत ठीक होती गई यानि शुक्र परदोश की महिमा से सभी घोरकष्ट दूर हो गई भूले नात भगवान की जै हो अगर फ्रेंड्स मेरा ये वीडियो आपको पसंद आया होगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलेगा मेरा वीडियो देखने के लिए थैंक यू मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाबाई